Hello everyone, welcome back to my channel SwatiAnand official. आप सब कैसे हैं? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं करने वाली हूँ रक्षाबंधन makeup look. जैसा कि हम सब जानते हैं थर्टी अगस्त को रक्षाबंधन है और रक्षाबंधन makeup look तो बनता ही है। तो बहुत ही आज सिंपल सा makeup रहेगा क्योंकि गर्मी जब बहुत ज़्यादा है, गर्मी में पसीना आता है, इस वजह से makeup जो हमारा makeup ज़्यादा makeup करने से ना बहुत ही ख़राब चेहरा लगने लगता है, बहुत ही बदसूरत अच्छा बनने के चक्कर में बहुत ही बेकार सा हो जाता है। तो इस वजह बहुत ही सिंपल सा रखेंगे। तो मैंने सबसे पहले मॉइस्चराइज़र लगाया है, उसके बाद में सनस्क्रीन लगाएंगे। सनस्क्रीन बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और सनस्क्रीन में बहुत मैं मतलब लगाती हूँ, पर डे ही लगाती हूँ और makeup में तो लगाती हूँ लगाती हूँ। तो सनस्क्रीन सनस्क्रीन के बाद में लगाएंगे, आ, मैं लगाऊंगी सीरम। आप पता नहीं लगाते हैं या नहीं लगाते हैं। अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। सीरम से ना फाउंडेशन वगैरह लगाओ ना तो बहुत ही अच्छा अच्छे से मतलब बिल्कुल भी ड्राइनेस नहीं आती फेस पे। और ड्राई स्किन वालों के लिए तो बेस्ट है। अगर आप फाउंडेशन का यूज़ करते हैं बेबी क्रीम का तो उसके पहले आप सीरम ज़रूर लगाएं। तो मैंने यहाँ पे गुड वाइब्स का रोज़िप सीरम लगाया है और इसके बाद में हम लगाएंगे प्राइमर। और प्राइमर तो अगर फाउंडेशन आप लगा रहे हैं तो फाउंडेशन लगाने के पहले प्राइमर ज़रूर लगाएं। तो इससे क्या होता है ना कि हमारे जो चेहरे के ओपन पोर्स वगैरह होते हैं जो, तो वो क्लोज़ हो जाते हैं और जिससे कि हमारा जो फाउंडेशन है वो बहुत अच्छे तरह से सेट हो जाता है, बैठ जाता है और वो केकी सा पैची सा नहीं लगता है और बहुत अच्छा लगता है। तो इस वजह से हम प्राइमर लगाते हैं। तो प्राइमर मैंने लगा लिया, थोड़ा सा प्राइमर लगाया जहाँ, तो इसको सेट होने देंगे थोड़ी देर। इसके बाद में हम फाउंडेशन लगाएंगे। प्राइमर लगाने के जस्ट बाद तुरंत फाउंडेशन ना लगाएं, उसको थोड़ी देर सेट होने दें अच्छे से, दो मिनट पाँच मिनट जितना जैसा आपके पास टाइम हो तो उसको अच्छे से सेट होने दें। उसके बाद में फाउंडेशन लगाएं। तो मैंने यहाँ पे लिया है लक्मे नाइन टू फाइव का फाउंडेशन। ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है, लाइट वेट है और बहुत ही अच्छा वर्क करता है। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मैं हल्के ऐसे मतलब जैसे तीज त्यौहार में ये इसी को यूज़ करती हूँ या तो फिर बीबी क्रीम का, और ज़्यादा हाई कवरेज वाले फाउंडेशन को इग्नोर करती हूँ। और जैसे शादी पार्टी हुई ना तो उसमें मैं ज़्यादा हाई कवरेज वाले फाउंडेशन लगाती हूँ, यूज़ करती हूँ। तो इसको मैं इस तरह से, अगर आप ब्यूटी ब्लेंडर से नहीं करना चाहते हैं ब्लेंड तो आप फिंगर टिप्स से भी ब्लेंड कर सकते हैं। मैं दोनों तरीके से मैं, मैं पहले फिंगर टिप से ही कर रही थी। और आजकल तो वैसे भी सभी के पास में ब्यूटी ब्लेंडर होता है, अगर है तो आप ज़रूर ब्यूटी ब्लेंडर से ही ब्लेंड करिए, उससे ना बहुत ही अच्छा सा एक ग्लो प्रोवाइड होता है हमारे फेस पे। तो इसके बाद में मैंने लिया है कंसीलर, ये है प्रोइस का कंसीलर। तो कंसीलर मैं मतलब ज़्यादा यूज़ नहीं कर रही हूँ, जहाँ जहाँ पे मुझे लग रहा है कि हाँ यहाँ पे करना चाहिए। तो अगर आपको ज़्यादा डार्क सर्कल है या तो ज़्यादा डार्क स्पॉट्स वगैरह हैं तो आप वहाँ वहाँ यूज कर सकते हैं कंसीलर का। तो मैं बहुत ज़्यादा नहीं यूज़ कर रही हूँ, कम यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरह से इसको करने के बाद में आप इसको अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। और ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है, थोड़ा सा टाइम दे के ब्लेंड करिए। और ब्लेंडिंग अगर अच्छी रहेगी तो आपका जो फाउंडेशन वो लॉन्ग लास्टिक रहेगा और बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो इसके बाद में मैंने लिया है ये कॉम्पैक्ट पाउडर, ये स्विस ब्यूटी का कॉम्पैक्ट पाउडर है। तो ये वाली जो क्लिप थी ना फेस पाउडर की, कॉम्पैक्ट पाउडर की लगाने वाली और ये आईब्रोज़ की, तो वो पता नहीं कैसे मेरे से आ, वो डिलीट हो गई हैं, तो आप माइंड मत करिएगा। तो आप लोगों को पता ही होगा फेस पाउडर किस तरह से लगाते हैं, मेरी कई वीडियोस में है, अगर आप देखना चाहते हैं तो मेरी कई वीडियोस हैं makeup की, आप उसमें देख लीजिए। और इसके बाद में मैं लगा रही हूँ यहाँ पे आई शेडो, और मुझे मतलब सेम कलर मिल नहीं रहा था तो मैंने उससे ऐसे ही पिक कर लिया। थोड़ा सा बस इस तरह से लगाऊंगी, ज़्यादा नहीं लगाऊंगी क्योंकि मुझे गर्मी में ना पसीना ज़्यादा आता है, तो इस वजह से मैं सोच रही थी कि बहुत ही कम ही मतलब चीज़ें यूज़ करूं जैसे मैं करती हूँ। पर इसमें वीडियो में तो मैं इतना भी कर रही हूँ, पर सच्ची बताऊँ रियल में तो मैं बिल्कुल भी नहीं करती हूँ क्योंकि मुझे पसीना बहुत ज़्यादा आता है और makeup करो तो फिर पसीने से बिल्कुल बेकार सा चेहरा हो जाता है, इसलिए मैं बहुत ही कम ये सारी चीज़ें अवॉइड करती हूँ। बस मतलब सनस्क्रीन वगैरह है ये सब लगाकर लिपस्टिक बिंदी बस डन, इतना makeup रहता है मेरा। काजल मतलब काजल तो मस्ट है, काजल तो मैं लगाती हूँ लगाती मतलब ऐसे भी लगाती हूँ तो काजल लगाती हूँ। और इसके बाद में यहाँ पे मेरा देखो आई शेडो हो गया है। इसके बाद में मैं आ, ये है जेल आईलाइनर, इसी से मैं अपना काजल लगा लूँगी। और इस तरह से बहुत ही अच्छा मतलब जो ब्रश होता है ना इसका, इससे बहुत ही अच्छा आई काजल आईलाइनर लगाएं, चाहे इससे मतलब आप आईब्रोज़ फिल करिए, बहुत ही अच्छा रहता है। ये थ्री इन वन काम करता है, तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिए, बहुत अच्छा होता है। इससे देखिए बहुत ही अच्छा काजल लग गया, तो ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और ब्रश से का इस तरह से लगाने में ना बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत अच्छे से लग जाता है और आपकी आंखों में भी अंदर नहीं मतलब आ, मतलब वो कुछ लगता उगता नहीं है, ठीक है। तो इसके बाद में मैंने दोनों आँखों में काजल लगा लिया है। अब हम लगाएंगे आईलाइनर। तो आईलाइनर के लिए मैंने ये ब्लू हेवन का ब्लू हेवन का आईलाइनर लिया है। ये सस्ता है, टिकाऊ है, अच्छा है <laughs> अच्छा है, काम चलाओ, बहुत ही अच्छा है। तो इसे ही मैंने इस तरह से लगाया है। मैं विंग आईलाइनर जो है वो नहीं बनाती हूँ क्योंकि मेरे फेस पे पता नहीं क्यों मुझे विंग आईलाइनर नहीं अच्छा लगता, मुझे सूट नहीं करता, तो इस वजह से मैं नहीं लगाती हूँ। और जो चीज़ मुझे मेरे फेस पे नहीं अच्छी लगती ना तो वो मैं नहीं करती हूँ। तो मैंने इस तरह से आईलाइनर लगा लिया है। अब इसके बाद में आता है मस्कारा की बारी, तो अब मस्कारा लगाएंगे। मस्कारा लगाना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। वैसे भी मस्कारा लगा लो ना, अगर आपकी जो आईलिड है वो थोड़ी सी घनी है तो मस्कारा बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर घनी नहीं है तो आप ना इसमें मतलब दो या तीन कोट ज़रूर करिए, तो इससे क्या है ना आपकी आईलिड में बहुत ही अच्छे से बहुत ही अच्छा बाउंस आएगा, बहुत ही मतलब थोड़ी सी घनी घनी सी लगेंगी, थिक लगेंगी, ठीक है। तो दो तीन कोट करिए तो बहुत ही अच्छी सी हो जाएंगी पलकें आपकी। तो ये मेरा मस्कारा हो गया। इसके बाद में आ, इसके बाद में ब्लश की बारी आती है। तो ब्लश मैं ना लिपस्टिक से मतलब मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, तो मैं ज़्यादातर लिपस्टिक से ही ब्लश को इस तरह से हल्का हल्का सा लगाती हूँ, क्योंकि वाइट वाइट फेस ना अच्छा नहीं लगता है। थोड़ा सा हमारे फेस पे अगर कलर आ जाता है तो अच्छा लगता है, तो इस वजह से। और ब्लश इस तरह से देखिए डेप डेप करके ब्यूटी ब्लेंडर से इस तरह से ब्लेंड कर लेंगे, तो ये बहुत ही अच्छा लगता है। और लगता भी ये पाउडर वाला ना जो है वो मतलब गर्मी में वो बह सा जाता है, पता नहीं अजीब सा हो जाता है, इस वजह से मैं लिपस्टिक से ही लगाती हूँ और ये बहुत ही अच्छा लगता है इस तरह से। और लगता भी नहीं कि आपने कुछ मतलब ब्लश जैसा लगाया है, वो नेचुरल सा ग्लो और नेचुरल सा जो रेड वाला वो टमाटर जैसे गाल हो जाते हैं ना, वो चीज़ लगती है, ठीक है। तो इस तरह से मैंने ये लगा लिया। और इसके बाद में हम लगाएंगे लिपस्टिक। तो लिपस्टिक में ना मैं काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो रही थी कि कौन सी लगाऊं कौन सी लगाऊं। तो अभी मुझे ना अपने फेस पे ये ब्लश थोड़ा सा कम लग रहा था, इस वजह इसलिए मैंने मतलब बाद में थोड़ा सा और लगाया था, फिर मुझे मतलब थोड़ा सा अच्छा लग रहा था। मतलब ज़्यादा थोड़ा सा फेस पे रेड रेड सा ना लगे, मतलब फेस मतलब चेहरे पे तो अच्छा नहीं लगता है, इस वजह से। तो ये मुझे थोड़ी सी चौलाई ना अपनी इस तरह से दिख रही थी, तो मैंने सोचा चलो क्यों ना जो शॉर्ट पे हैक आते हैं ना वो ट्राई करते हैं। तो मैंने मैं मैंने सोचा कौन कंटूर निकाले, तो मैंने ये ब्राउन कलर की लिपस्टिक से इस तरह से मैंने कर लिया, इसको इस तरह से डैब डैब कर लिया। तो ये एक्चुअल में वर्क करता है। मैंने बहुत अच्छे से नहीं किया, मतलब ऐसे ही देखा, लेकिन ये एक्चुअल में वर्क करता है। अगर आपकी भी चौलाइन ज़्यादा सी निकली हुई है तो आप इस तरह से आप उसको छिपा सकते हैं, ठीक है। तो इसके बाद मैंने ये लिपस्टिक उठाई, ये मुझे मतलब थोड़ी सी अच्छी कम लग रही थी, तो मैंने सोचा अब क्या करें। तो मैंने फिर जिससे मैंने ब्लश लगाया था ना उसी लिपस्टिक को उठाया मैंने, फिर उसको उठाया, फिर मैंने सोचा कि इसमें कुछ और ही, और मेरा जो लिप लाइनर था ना वो मिल नहीं रहा था, तो इस वजह से मतलब कुछ इस वजह से भी अच्छी नहीं लग रही थी। तो मैंने ये वाली जो लिपस्टिक है उसको उठाई और इसमें इसको मतलब बहुत ही कम लगानी थी, तो जो इसको इसका एक्स्ट्रा प्रोडक्ट होता है ना, तो वो मैंने इस तरह से इसमें इस तरह से कर दिया, हटा दिया। और इसके बाद में मैं सिर्फ बीच में इस तरह से लगाऊंगी और फिर बस दोनों होठों को इस तरह से मिला लेंगे। तो इससे ना बहुत ही अच्छा सा एक कलर आ गया था, बहुत ही अच्छा सा लग रहा था। तो मुझे ये अच्छा लग रहा था, ठीक है। लगाने के बाद में मैंने देखा तो ये मुझे अच्छा लग रहा था। और इसके बाद में फिर ये मेरा जो makeup है वो कंप्लीट होगा इस बिंदी के साथ में और ऑक्सीडाइज ज्वेलरी। इस वाली जो कुर्ती है, ये वाली जो कुर्तियाँ होती हैं इनमें ऑक्सीडाइज ज्वेलरी बहुत ही अच्छी लगती है, इस वजह से ऑक्सीडाइज ज्वेलरी मैंने पहनी है ये, ये कान में और ये रिंग है। और मैं हाइलाइटर लगाना भूल गई थी, इस वजह से फिर ही मैंने हाइलाइटर लगाया थोड़ा सा, तो फेस साइन साइन करना चाहिए ना, चपक चमकना चाहिए, तो फिर हाइलाइटर लगाया। और ये है मेरा मतलब फाइनल लुक। और लास्ट में ना इन ये वाली ज्वेलरी के साथ में नोज़ पिन भी थी, तो मैंने सोचा उसको भी चलो ट्राई करके देखते हैं वो अच्छी लगती है या नहीं लगती है। तो आप लोग देखिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मेरे ऊपर नोज़ पिन वो अच्छी लग रही है या नहीं अच्छी लग रही है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। या फिर ऐसे या फिर वैसे, तो अच्छा लग रहा है फेस किस तरह से अच्छा लग रहा है। तो ये था मेरा makeup, Rakshabandhan makeup look. I hope कि आप लोगों को पसंद आया हो। पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो पे लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।